हम्म,
क्यों भाई आप क्यों फंसाई उल्टा उसको? हाँ हमको क्यों फंसाई थी?
हम्म, हम्म,
यहाँ तक कि दादाजी हमसे एक महीना बोले नहीं थे ढंग से। क्यों?
हाँ।
उन काजल को जो नहीं बोले थे। दादाजी सामने आड़े, आड़े नहीं बोल रहे हैं क्योंकि उसका सम्मान कर रहे थे दादा ना।
हाँ। वाह, दादाजी मतलब बात मान गए उनकी।
मान गए लेडीज़ थी ना।
ये देखिए, ये असली सच्चाई मित्रों आज सिया खोल रही है। मतलब अगर किसी का कान भर दिया जाए तो वो समझ लेता है कि ये बातें सही है। नमस्कार, आप देख रहे हैं PG news, मैं प्रवीण आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मित्रों, अभी हमारे साथ जौनपुर के मशहूर कॉमेडियन muttan Dada और इनके साथ सिया जी दिखाई दे रही हैं। सिया जी इन दिनों सोशल मीडिया पर muttan Dada के साथ तेजी से नजर आ रही हैं और तमाम वीडियो जो है, comedy वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हो रही है। वहीं पर muttan Dada को तमाम विवादों से घेर दिया जाता है कि आखिरकार muttan Dada लड़कियों के साथ क्या कुछ करते हैं, लड़कियां इतना जल्दी जल्दी चेंज क्यों करते हैं। हमारे साथ आज खास बातचीत करने के लिए सिया हैं। पिछले डेढ़ साल से लगातार सिया जो है वो muttan Dada के साथ बनी हुई है। क्या पूरा मामला है, बातचीत करने की कोशिश करेंगे और क्या है muttan Dada का बिहेव। सबसे पहले सिया से ही शुरुआत करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका PG news पर Siya ji.
Thank you so much. सबसे पहले PG news से जितने भी दर्शक देख रहे हैं सभी लोगों को नमस्कार, प्रणाम। आशा न उम्मीद करते हैं आप सब जहाँ पे भी होंगे भाई लोग बहुत ही अच्छे होंगे। और आज के न्यूज़ में कुछ खास बातें होने वाली है, आप लोग वीडियो छोड़ के जाइएगा मत, शुरुआत से अंत तक आप लोग ऐसे जुड़े रहिएगा भाई लोग।
वाह,
हर चीज़ की सच्चाई आप लोगों को पता चलेगी, दादाजी कैसे हैं और कौन कैसा है, एक्ट्रेस कैसी रहती हैं, हर चीज़ बताएंगे।
हर चीज बताएंगे। अर्थात आपको बता दें मित्रों कि आज तमाम वो बड़ी पोल खुलने वाली है कि आखिरकार लड़कियां गलत होती हैं कि अक्सर एक्टर और एक्टर या फिर कोई भी या कॉमेडियन बात कर लिया जाए कोई भी गलत होता है। ये आज तमाम चीजें जो है वो कैमरे पर बयां करेंगी सिया। तो सिया, सबसे पहला सवाल, muttan Dada के ऊपर आरोप लगता है कि लड़कियों के साथ इनका बिहेव सही नहीं है, ऑन कैमरा कुछ और करते हैं, ऑफ कैमरा कुछ और करते हैं, आपको क्या लगता है इसको?
कुरूप क्या है, सच्चाई क्या है, कुरूप क्या है?
हम्म? सच्चाई तमाम लड़कियां यहाँ से निकलती हैं, जाती हैं बाहर मीडिया पे, मीडिया को फेस करती हैं, तमाम न्यूज़ चैनलों पर बोलती हैं। क्या इस हम्म।
क्या सारी लड़के साबुत देंगी? सारी लड़के साबुत देंगी?
सही बात।
हम्म, हम्म।
देंगे साबुत दादाजी?
नहीं, बहुत वेरी गुड।
अगर दादाजी गलत करते हैं साबुत देना मान लेंगे।
हम्म।
हम भी डेढ़ साल से काम कर रहे हैं, पूछिए ना हमसे हम दादाजी कैसे हैं कैसे नहीं है।
हम्म। हम्म।
अगर जिसके भी साथ गलत हो रहा है वो ला के साबुत दे, हम मानेंगे कि दादाजी गलत हैं।
हम्म।
हम किसी का सपोर्ट नहीं ले रहे हैं कि हाँ दादाजी का सप-, साथ में काम कर दादाजी का सपोर्ट लेंगे। जो सच्चाई वो बोलेंगे ना, ला के दीजिए सबूत हमको, हम मान लेंगे।
हम्म। हम्म, हम्म। कुछ लोग लेकिन इसी में comment करेंगे कि आप दादा के साथ कार्य कर रहे हैं इसीलिए दादा के पक्ष में बोल रहे हैं। अगर कल आप दादा के विरोध में बोल देंगे तो दादा आपको comedy से निकाल देंगे।
अरे प्रभु, विरोध में हम बोलेंगे क्यों?
हम्म।
और पहली बात इंसान के मन में वही निकलता है जो सच्चाई रहता है, जो सच्चाई वही हम बोलेंगे ना।
हाँ। हाँ।
या दादा के बारे में हमको चढ़ा बढ़ा के अगर हम बोलेंगे तो हमको क्या मिलेगा?
हम्म, हम्म, हम्म,
हुँ? कुछ तो मिलेगा नहीं ना। अगर आप लोग मान लीजिए आप ही बोले सर कि अगर कल को अगर दादाजी निकाल देंगे, दादाजी निकाल देंगे क्या आगे निकल के दादाजी की बुराई करेंगे?
हम्म, हम्म,
हाँ, अगर गुरु माने तो गुरु का क्या दर्जा दिया जाता है?
हम्म, हो सकता है, सब तो यही कहता है।
हम्म?
आपको बता दें कि अगर आपको ना पता हो, इसी चैनल पर काजल तिवारी उर्फ marathibhauji का इंटरव्यू हुआ है। इसी चैनल पर अ, marathibhauji ये बोलती हैं कि दादा हमारे भगवान हैं, दादा हमारे गुरु हैं, दादा हमारे सब कुछ है, दादा हमको सिखाने वाले हैं, दादा हमको सोशल मीडिया पर लाए। लेकिन वही निकलने के बाद यहाँ से दादा के बारे में आज ये कह रही हैं कि वो 500 वाली समझते थे, 500 वाला समझते थे, ये तमाम प्रकार के उनके ऊपर आरोप लग रहा है। तो कल को जब आप भी निकलेंगी तो यही चीज़ आप भी muttan Dada के बारे में बोलेंगी, muttan Dada फिर कोई नई लड़की खोजेंगे।
क्या लड़कियां धंधे वाली होती हैं जो 500 में काम करेंगी?
हाँ, हम्म, हाँ,
हाँ, नहीं होती हैं। हम एक एक्ट्रेस हैं, पहले से हमारा पैसा सेट होता है कि हम कितने में काम करेंगे, कितने में काम नहीं करेंगे।
हाँ,
काजल जी मान लीजिए आप बोल रही हैं ठीक है, हमको हम आपके विरोध में नहीं है कि आप ये आप मतलब हम लोग दोस्त थे, ऐसी बात नहीं है कि नहीं है, लेकिन थे।
हाँ,
लेकिन काजल जहाँ पे गलत होगा वहाँ पे सिया आवाज़ उठाएगी सबके प्रति, कोई भी हो।
हाँ, हाँ,
आप बोल रही हैं 500 में काम करा रहे थे, आप कितने में बुक करके आई थी? आई थी हज़ार दो हज़ार में करके?
हम्म, हम्म,
आपने बुक किया था ना अपनी मर्जी से। हर एक्ट्रेस अपनी मर्जी से बुक करती कि हमारा इतना पेमेंट होगा।
हाँ, हम्म, हम्म,
हम भी बुक करके आए हैं। क्या दादाजी पूछे हैं डेढ़ साल में कोई भी हम कुछ बोले हैं दादाजी को?
हम्म, हम्म,
नहीं बोले हैं, क्योंकि हम सेट किए हैं ना पेमेंट।
देखिए भैया, मैं सिया की बात काट रहा हूँ।
हम्म, हम्म,
जितने भी हमारे ऑडियंस भाई इस वीडियो को देख रहे हैं सभी को मैं प्रणाम कर रहा हूँ। मैं कॉमेडियन muttan Dada, बगल में हमारी एक्ट्रेस सिया जी। आ, देखिए हमारे साथ काजल तिवारी उर्फ marathibhauji, CMD comedy muttan Dada channel पर आप लोग जाके देखिए, उस पर करीब मैं 40-50 वीडियो में काम किए हैं। मैं उनको 500 देता था कि 50 रुपए देता था, उनको अगर पड़वड़ता था तो करती थी, नहीं पड़वड़ता था तो क्यों काम किए। आज वो निकलने के बाद, दूर होने के बाद बोल रहे हैं कितना देती हैं, उनकी ये औकात है, औकात है। ये सब बात गलत है। आपका एग्रीमेंट पेपर, आपका वीडियो हमारे पास है, हम चाहें तो उस, उस प्रूफ से, उस वीडियो से आपके ऊपर कार्रवाई कर सकते हैं काजल जी। लेकिन मेरा सोच ऐसा नहीं रहता है, क्योंकि आप भी एक लेडीज़ हैं, आप किसी की बहन बेटी हैं, हमारे घर पे भी बहन बेटी हैं, मैं सबका सम्मान करता हूं और इसलिए आप न्यूज़ दीजिए, खूब दीजिए, आप जहां भी रहिए अच्छे से रहिए, काम करिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, लेकिन किसी के ऊपर गल-, गलत आरोप लगाकर आप आगे बढ़ने की कोशिश मत करिए, मेहनत करिए।
एक सेकंड
अ, सिया, आपसे अगला सवाल रहेगा। डेढ़ साल से आप इनके साथ में रहती है, कितनी बार ये आपको अपने, अ, मतलब अपने अंडर में लेने की कोशिश की है या आपके साथ कुछ गलत करने की कोशिश की है या फिर आपके साथ इनका बिहेव क्या होता है? देखिए आप लड़की हैं, आप बताइए, क्योंकि ये वीडियो जो है, हाँ ये जो वीडियो है वो सोशल मीडिया पर जाती है, लाखों लोग देखते हैं, उनके बारे में अच्छाई निकल कर आती है और खराबी निकल कर आती है।
बताएंगे, बिल्कुल बताएंगे।
तो आज आप सही खुलकर बोलिए, क्या कुछ मामला है?
जी एकदम सही बताओ,
हम्म, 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 हाँ,
देखिए हमको आए डेढ़ साल हो गया काम करते। अगर दादाजी हमारे साथ अगर गलत करते हैं, हमारे हमारे साथ गलत बिहेव करते हैं, तो हमको बुरा लगता था, हम काम क्यों करते हैं?
हम्म, हम्म,
सही बात।
हम्म?
हम्म, बिल्कुल,
हम हट जाते हैं ना। ये नहीं कि दादाजी हमको एग्रीमेंट करके एकदम रखे हैं बांध के।
हम्म,
यहाँ तक कि काजल का एग्रीमेंट हुआ था, दादाजी चाहते, सही बोल रहे हैं दादाजी, बहुत कमे मतलब केस भी कर सकते थे उनके ऊपर, लेकिन दादाजी एक लड़की का सम्मान करते हैं।
हम्म, हाँ, और कर लीगल। देखिए आपको बता दें कि एक बात की जिक्र करना चाहेंगे सिया जी, खेसारी लाल यादव खाली एक साइन किए थे बस, वो आप मामला जानती होंगे। दिल्ली की एक कंपनी थी मित्रों, खेसारी लाल यादव की एक साइन की वजह से खेसारी, खेसारी के सारे गाने पर ब्रेक लग गया। सही है कि नहीं?
हाँ
एग्रीमेंट हल्का फुल्का चीज नहीं होता है। अगर आज काजल तिवारी जी muttan Dada के साथ एग्रीमेंट की है तो वो लीगली तरीके से ये फंसा सकते हैं, एक साल का अगर एग्रीमेंट है। सही मैं बोल रहा हूँ या गलत बोल रहा हूँ?
सही बात है सर आपका।
हाँ।
अब आ, काजल जी की सच्चाई हम बताते हैं आपको।
हाँ।
शुरुआत टाइम में जब मतलब हम काम करें बहुत पहले से, आ, काजल को आए कितना पाँच छः महीना यहाँ पे काम की थी ना टोटल, वो भी मतलब टोटल नहीं की थी, कभी कदार बीच बीच में आती थी।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। हम्म, बीच बीच में आते थे।
हम तो डेली आते हैं ना, आप सर देखेंगे आके, जब भी आएंगे तो हमको यहाँ पे ही पाएंगे, क्योंकि हमारा शूट डेली चलते रहता है।
हम्म। हाँ। अच्छा, अच्छा।
हम्म, तो जब शुरुआत में काजल जी आए थे, मेरा शूटिंग उनके साथ पहला वीडियो था।
हम्म। हम्म।
तो मतलब पहला वीडियो, अच्छा आप बताइए, वो भी एक्ट्रेस हम भी एक्ट्रेस, उनसे हमारा क्या वार्तालाप।
हम्म। हम्म।
हम्म? अब वो मतलब लाइव आई, मेरे को जोड़ने की कोशिश की, हम जुड़ गए, लेकिन क्या बोली काजल पता है, बोली दादाजी से, बोली सिया हमको मना की शूट करने के लिए, दादाजी का शूट मत करो।
हम्म।
अभी आप बताइए कि हम उसको मना क्यों करेंगे काजल जी को कि आप शूट मत करो, दादाजी के ऐसे मतलब दादाजी ऐसे वैसे क्यों बोलेंगे?
हम्म, हम्म।
दादाजी के साथ आज हम भी काम कर रहे हैं ना, नहीं करते अगर ऐसा होता तो।
हम्म। सही बात है।
आए, पहली बात किसी गलत आरोप क्यों लगा रहे हो आप?
हम्म, हम्म, हम्म।
हुँ? किसके साथ नहीं लगाए हो आप आरोप?
हम्म।
मुलायम थे उनके साथ आरोप लगाए, प्रहलाद थे उनको आरोप लगाई, वो गया था बेचारा सिर्फ जौनपुर छोड़ने के लिए काजल को, नहीं काजल को।
हम्म। हम्म, हम्म। आपको? अच्छा। हाँ, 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 हाँ।
तो उनको बोले कि मतलब वो बोली घर तक मुझे छोड़ दो, घर तक छोड़ने को बोले ना तो उल्टा सीधा दादा बोल के मतलब फंसा दी।
हम्म, हम्म।
दादाजी एक लड़की का सम्मान करते हैं, लड़की की बात मान के उनको खूब डांटे, यहाँ तक कि वो मतलब उनके मामा हैं जो प्रहलाद हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
क्यों भाई आप क्यों फंसाई उल्टा उसको? हाँ हमको क्यों फंसाई थी?
हम्म, हम्म, हम्म।
यहाँ तक कि दादाजी हमसे एक महीना बोले नहीं थे ढंग से, क्यों?
हाँ।
उन काजल को जो नहीं बोले थे दादाजी सामने आड़े, आड़े नहीं बोल रहे हैं, क्योंकि उसका सम्मान कर रहे थे दादा ना, मान गए लेडीज थी ना
हाँ। वाह, दादाजी मतलब बात मान गए उनकी। ये देखिए, ये असली सच्चाई मित्रों आज सिया खोल रही है। मतलब अगर किसी का कान भर दिया जाए तो वो समझ लेता है कि ये बातें सही है।
भैया, देखिए लड़की थी,
मतलब कहीं न कहीं उसके अंडर में मतलब उनकी बातों को मानकर आपसे एक महीना लगातार बात नहीं किए दादाजी। हम्म, हम्म, हम्म,
मतलब वो बात नहीं, अगर हम ही अगर काम कर रहे हैं, अगर मेरे प्रति अगर कोई दूसरा बोलेगा तो मतलब कैसे करते। फिर बाद में दादा को सच्चाई पता चला कि सिया ने कुछ नहीं बोला था।
हम्म,
फिर दादाजी हमसे बोले, बोले नहीं ऐसा कुछ बात नहीं, हम दादा से पूछने की भी कोशिश की है, क्यों ऐसा बोली थी?
हम्म, हम्म,
क्योंकि काजल हमको फंसा रही थी उस समय, तब दादाजी बोले ना।
हम्म, हम्म।
और
क्या कुछ वाकिया था कि जब, अ, काजल और muttan Dada आपके बीच में कुछ मोट-, मनमुटाव हो गया था?
नहीं देखिए सर, मनमुटाव नहीं हुआ था, थोड़ा जैसे बात होता है ना, अगर बोल दिए इंसान तो दादा भी सोचे का सही बोली होंगी, लेकिन ऐसा दादा के मन में नहीं चलता कि हाँ वो गलत इंसान है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
फिर दादाजी बाद में बातचीत की हर चीज़, जब दादा के पास सच्चाई आया तो दादाजी खुद ही मान गए और हमको भी अच्छा लगा। तो फिर हम लोग दादा साथ काम करने लगे।
हम्म, हम्म।
दादाजी बहुत अच्छे हैं, हम्म।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, ऐसा तो नहीं है कि आपके आने के बाद अ, काजल को दिक्कत होने लगी इसलिए ने का, अ, इसलिए काजल ने muttan Dada का साथ छोड़ दिया?
काजल से पहले हम आए थे सर।
हम्म, हम्म।
सिया डेढ़ साल से काम कर रही हूँ, उसके बाद जो है काजल जी आई और दो बार एग्रीमेंट भी की, फिर चली गई, लेकिन सिया जी डेढ़ साल से काम कर रही हैं परमानेंट।
हम्म,
हम्म, डेढ़ साल से काम कर रहे हैं तो सर हम काजल से एक सवाल करना चाहेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
बहन दादाजी के पास हजार सबूत हैं, अगर तुम्हारे पास सबूत है तो तुम सबूत दादाजी के सामने और मेरे सामने रखो, हम मान लेंगे दादा गलत है। बोलने को तो हम भी बोल सकते हैं दादाजी गलत काम करते हैं, हम हम भी हम भी बोल सकते हैं ना सर कि दादाजी हमारे साथ गलत काम करते हैं।
हाँ। हम्म।
भाई जब करते नहीं तो बोलेंगे कहाँ से, मुझे कुत्ता काटा है झूठ मूठ का बोलेंगे।
हम्म, हम्म।
हाँ, साबुत लाओ ना सामने।
उसके लिए साबुत चाहिए।
अच्छा, अपनी इज्जत इस प्रकार से मार्केट में उछालना, मतलब लोग क्या दिखाते हैं इसका? अभी इनके साथ और कोई एक्ट्रेस का
वायरल हो रही हैं और क्या,
सही बात।
हाँ।
वायरल होने के लिए लोग करते हैं ना। अगर आज खेसारी लाल पवन सिंह को कोई बदनाम करता है तो सिर्फ वायरल होने के लिए करता है। वो देखते हैं रियल लाइफ में क्या है उनके, नहीं देखते कोई।
हम्म, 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 हम्म,
सोचते हैं अगर ऐसे बोलेंगे तो वायरल हो जाएंगे हम भी, लेकिन बहन ऐसे काम नहीं चलता है।
हम्म,
जो सच्चाई है ना उसको बोलो। हम भी यहाँ डेढ़ साल से काम कर रहे हैं, हम चूतिया नहीं बसे हैं यहाँ पे।
हम्म, हम्म, हम्म,
हम भी जाने सर दादा हमारे साथ कैसे काम करते कैसे रहते हैं, यहाँ तक कि हम इनको गुरु मानते हैं।
हम्म, हम्म,
गुरु का सम्मान कैसे किया जाए तो वो सीख लो पहले।
हम्म। अच्छा, कभी ऐसी कंडीशन हो जाए अगर सिया को दादा का साथ छोड़ना पड़े तो जाने के बाद क्या कुछ रिएक्शन होगा आपका अ, दादा के प्रति?
दादाजी हमारे गुरु हैं और गुरु रहेंगे, ये चीज़ हम मानते हैं और मानते चलेंगे।
हम्म, हम्म,
यहाँ तक कि हम हम जब शुरुआत से काम कर रहे हैं ना सर जी, उनको भी नहीं भूले तो हम दादाजी को कैसे भूल सकते हैं, ये बताइए।
हम्म, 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 हम्म,
आज हम दो दो डेढ़ साल पहले काम किए थे, हम वो सर को नहीं भूले तो हम दादाजी को कैसे भूल जाएंगे?
हम्म,
ये सवाल उठाइए आप ना, कैसे भूलेंगे?
हम्म, हम्म, हम्म,
क्योंकि हमारे गुरु हमको सिखाने वाले हैं ना।
हम्म, हम्म,
हम यहाँ जब आए तो भाई लोग मुझे कुछ नहीं आ रहा था काम करने, यहाँ तक कि अच्छे से हम डायलॉग तक नहीं बोल पाते और नहीं बोल पाते हैं अच्छे से इस समय भी।
हम्म, हम्म,
लेकिन दादा मुझे एक एक पॉइंट चीज़ समझाते हैं कि ये ऐसे बोलो, ऐसे करो, ऐसे करो। यहाँ तक कि गाना गाने के मेरे पास एक शौहर नहीं था, गला नहीं बैठ पाता था, लेकिन दादाजी मुझे मालूम है दो तीन बार उसको, चार पांच बार उसको बता बता के मुझे सिखाए हैं।
हम्म। अच्छा, गाना भी आप गाने लगी हैं इस समय?
हम्म,
comedy में।
हाँ, अच्छा अच्छा, मतलब वो ऐसे थोड़ा से मतलब ऐसा इंटरटेनमेंट टाइप।
comedy में। हम्म, गाना।
हम्म, हम्म।
तू तो गया परदेस बलम जी, तू तो गया परदेस बलम जी, कहीं जयपुर हरिद्वार, घरवा के टकरार न सोहबे परेल तोहरी पाँव, ए बलम जी अब ना रहब तोहरे गाँव, ए बलम जी अब ना रहब तोहरे गाँव।
वाह।
अभी नया सॉन्ग आया है भाई लोग, muttan Dada ऑफिशियल पे आप सब जाइएगा, सर्च मार के देखिएगा, मिल जाएगा गाना हमारा और दादाजी का है।
अच्छा, इसमें आप ही रोल किए हैं।
हाँ जी।
हम्म, हम्म, हम्म।
जी।
अच्छा, तब ये जिस प्रकार से इनके ऊपर एलिगेशन लगता है, इसका मतलब सब ये चीजें झूठ है।
सब गलत है, सब गलत है, हम मानते गलत है।
हाँ। हम्म,
अगर बहन आपके पास साबुत है तो साबुत ला के दो ना सामने।
हम्म,
दादाजी के पास साबुत है, दादाजी आपको साबुत दिए हैं ना।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
आप भी देखें सर ने ये बात नहीं कि गलत अगर आपको कोई झूठ बोलवा रहा है, सामने साबुत दादाजी चाहे जब दिखा सकते हैं।
हम्म, हम्म,
भाई लोग जिसको भी देखना हो तो दादाजी के पास है, खुद दिखाएंगे।
हम भी साबुत रखे हैं, ऐसी बात नहीं कि नहीं रखे हैं।
अच्छा सिया, आपके साथ दादाजी का क्या कुछ एग्रीमेंट हुआ है या आप आप खाली बात व्यवहार पर काम कर रहे हैं?
नहीं, एग्रीमेंट नहीं किए क्योंकि उतना भरोसा बना के रखे हैं।
हाँ, पूरा भरोसा है आपके ऊपर दादा को।
हाँ।
इसका मतलब दादाजी को काजल के ऊपर भरोसा नहीं था, इसीलिए एग्रीमेंट करो।
है। भरोसा था उन, भरोसा था उनके ऊपर, क्योंकि वो भरोसे लायक काम नहीं किए।
हम्म हम्म
मालूम दो दो बार एग्रीमेंट कैंसिल करवाई, क्यों करवाई?
हम्म
एग्रीमेंट पे काम कर रही थी ना, दादा दादा चाहते उनको फंसा देते ना।
देखें ये डेढ़ सिया जी डेढ़ साल से काम करत हैं, एक विश्वास और एक उम्मीद बना बा।
हाँ हाँ।
और दूसरी चीज़ हमारी कहना बा कि जब तक इनकर मन जमे भाई करही, जब न जमे तो अपन जाए कह सकते। इनकर कहना रहा हम एग्रीमेंट न करब, हम ऐसे काम करब के ठीक हो। काजल जी कहना रहा कि हम कतहु काम न करब, सिर्फ आपके साथे काम करब, हमार एग्रीमेंट कैले तब हमके अच्छी बात है भाई। जब हमारे साथे
अच्छा, ये काजल ने कहा था कि आप मेरा एग्रीमेंट कर लीजिए। अच्छा सिया सिया जो है वो muttan Dada के साथ साथ और कहीं चैनलों पर दिखती हैं कि केवल muttan Dada के साथ?
हम्म, मतलब वो सिर्फ दादाजी के साथ काम करना चाहते। काफ़ी चैनलों पे, ऐसी बात नहीं है।
मतलब हमारे घर में जितना चैनल
हम्म हम्म
सब मतलब यहाँ पे दादाजी के पास जितना मतलब चैनल इनके टीम के परिवार में
बाटे,
हम्म
सब पे काम करते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है।
हम्म
और डेढ़ साल से कर भी रहे हैं और कभी शिकायत अगर दादाजी सुने हो तो बताइए।
हम्म। अच्छा, अगर इसके दौरान अगर कहीं बड़ी फिल्म वगैरह से अगर आपको ऑफर आ जाए काम करने के लिए, या कहीं और कहीं कोई comedy वाला आपको अप्रोच करे तो क्या करना चाहेंगे? छोड़कर जाएंगे या फिर इनके साथ बनी रहेंगे?
नहीं जाएंगे अभी, क्योंकि हम कॉमेडियन एक्ट्रेस हैं और जहाँ से हमको सीख मिलती है वहाँ आप क्यों छोड़े भाई लोग।
हम्म हम्म हम्म
और आशा नहीं उम्मीद करते हैं कि ऐसा कभी दिन नहीं आएगा जो कि मुझे छोड़ के जाना पड़े।
अरे ऐसे ही कजला बोलत रही अगले साल,
हाँ,
अरे
कहीं muttan Dada हमारे सर हैं, हमारे गुरु हैं, हमारे भगवान हैं और मुझे बता रहे हैं marathibhauji नाम मुझे दिए हैं और मुझे बहुत सिखाते हैं, मैं इनको छोड़ के कहीं नहीं जाऊंगी, जहाँ जाऊंगी इनको लेके जाऊंगी, ऐसे बोलत रहे।
तो भगवान है। हाँ हाँ हाँ, या हम कहीं बड़े एक्ट्रेस हो जाऊंगी या कहीं भोजपुर इंडस्ट्री से हमको ऑफर वगैरह मिल जाएगा तो हम इनके बगैर रह नहीं पाएंगे, ये सब बातें बोलती थी।
हाँ, और चली भी गईन और आज उल्टा सीधा हमारे बारे में जो है बोलत भी हैं।
हाँ हाँ, का कहबू का कहबू।
तोहरा का
<laughs> यार का अब देख लीजिए सर, एक एक्ट्रेस एक एक्ट्रेस का भरोसा तोड़वा रही है और कुछ नहीं कर रही हैं।
हाँ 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 हाँ
यानी दादाजी के साथ, दादाजी का भरोसा मेरे ऊपर डेढ़ साल से बना हुआ है ना।
हम्म
आज अगर एक एक्ट्रेस गलत करे, दादा का भरोसा हमारे ऊपर से भी टूट जाएगा।
टूट रहा है, टूट रहा है।
टूट रहा है सुन,
हाँ
देखा पीजी भैया, हमार कहना ही बाटे कि जनो हम केहू के तकलीफ ना दे चाहिए, एनहु मेहनत करते हैं, काम करते हैं, दो पैसा कमाए बिना, हमहू दो पैसा कमाए बिना मेहनत करते।
हाँ हम्म।
जब तलक ईमानदारी से अच्छे ढंग से काम करी तब तलक करवाई, और इनकर जब तलक हमरे यहाँ जमे इच्छा करे दो पैसा पही, जब तलक न जमे करही, न जमे तो अपन छोड़ दही। हमें जब तलक जमे भाई कायदे से काम करी तो करवाई, न का, आना काना करी, काम कायदे से न करी तब हमहू इन्हें छोड़ देबे। लेकिन डेढ़ साल से काम करते हैं, बहुत उम्मीद बना बा।
अच्छा, क्या लगता है अब हम लोग वीडियो वीडियो जो है वो बहुत लंबा हो रहा है, एंडिंग की तरफ आगे बढ़ेंगे। सिया जी आपसे सवाल रहेगा, क्या लगता है कि जिस प्रकार से इनके ऊपर आरोप लगते हैं वो आरोप सही नहीं है?
सब गलत है, हम पूरा एहसास करें सब गलत है बहन।
हम्म
अगर जो बोलना तुम सच्चाई बोलो ना, साबुत ला के दो, सब चीज़ मानेंगे हम।
अच्छा अच्छा अच्छा, कभी कोई साबूत आपके सामने आया इनके बारे में?
दादाजी भी यही कह रहे हैं और हमारा भी कहना है नहीं आया है, डेढ़ साल से काम करे नहीं आया है।
हम्म हम्म
ये नहीं कि हम दादाजी की तरफ से बोल रहे हैं, सही बोल रहे हैं।
और जो लड़कियां।
आती हैं उनका साबूत आपके पास आ जाता है, मुझे ऐसा पता है। कई साबूत आ जाता है।
सबका भाई लोग जो लड़कियां गलत करेंगी तो गलत कहलाएंगी।
हाँ। हम्म, हम्म,
हम्म, अगर दादाजी गलत रहते तो आज मुझे डेढ़ साल से काम नहीं कराते। काफ़ी लड़कियां आए, काफ़ी लड़कियां गई मेरे सामने से, क्योंकि आप बहन देखिए दादाजी अगर जब भी काम कराते हैं ना, ये कैरेक्टर उसके इतना इज्जत सम्मान देते हैं ना, उतना तो घर का इज्जत सम्मान नहीं मिलेगा।
हम्म, हम्म, हम्म,
देखा है पीजी भैया, साठ कट मम्मी बताई, बिच्छू बिच्छू के लड़कियां अपने महतरिए खा जाते हैं।
हम्म, हाँ।
आप समझते हैं ना ऑडियंस भाई, दिमाग लगाई थोड़ा muttan Dada का कहते हैं। अवधी भाषा बोले जो ना एक हमार शैली हो, एक भाषा हो, कॉमेडियन है, गांव से बिलोंग करी तो हमारे एक भाषा हो, आप सबके इंटरटेनमेंट करे भी ना, ना कि हम खड़ी हिंदी ना बोल पाए, जबकि हमारे खड़ी हिंदी बहुत अच्छा हो। थोड़ा सा आप सब सुना दे।
पुलिस वाले आवाज में।
बहुत ही ज़बरदस्त मुकाबला इस समय चलता हुआ ईडन गार्डन के स्टेडियम पर और काफ़ी दर्शक इस समय जुटे हुए हैं, लगभग पचास साठ हज़ार दर्शक। स्टेडियम खचाखच भरा हुआ है इस समय। एक बार फिर दाना ओवर the wicket हमसे दूर जाते हुए अंपायर को क्रॉस करते हुए बहुत अच्छी गेंद, गेंद को डिफ्लेक्ट कर दिया, जब तक गेंद को फेल करके थ्रो करते दौड़कर आसानी के साथ दो रन पूरे के लिए स्कोर बढ़ता हुआ दो सौ पच्चीस, पांच विकेट के नुकसान पर। इस समय पाकिस्तान की स्थिति काफ़ी खराब। भारतीय दिग्गज बल्लेबाज वीरेंद्र सहवाग जो स्टेडियम पर शेर की तरह दहाड़ रहे हैं। एक बार फिर राउंड the wicket से अंपायर को क्रॉस करते हुए बहुत अच्छी गेंद को उठा दिया बाउंड्री लाइन के बाहर छह रन के लिए। ये बीएसएनएल सिक्सर कॉमेडिक इंडिया। तो भैया लोग अवधी भाषा
वाह, comedy बहुत तगड़ा बोलते हैं ये।
बहुत।
खड़ी हिंदी भी बोली थे मंच पे जब गाना वाना गावे जाते थे तो खड़ी हिंदी यूज करी थे, लेकिन ये अवधी एक है आप सबके हंसाओ भी ना भाषा हो, ऐसे आप सब ये जिन सोची कि
दादाजी एक ही गाना सुनाओ यार।
कोनो जल्दी में गाना आया हो आपका वो muttan Dada जी?
हाँ भैया बहुत प्यारा सॉन्ग है बेटे।
बस बस शिल्पी राज के साथ में वो आपका गाना खूब वायरल हो रहा है, बिल्कुल सुना दीजिए।
ठीक ठीक बा।
हम्म।
इतना हम समझा के अली तोहरा समझ न आए, तनी तनी से बात में जालू तू इतना गुस्सिया।
वाह
ए धनिया नैहर काम न आई, ए रनिया नैहर काम न आई। हो तू तो शिक्षा वाली ऊ सब अनपढ़ गंवार हो, मिलजुल के रह यह माँ मर्यादा तोहार हो।
जियो।
हो हो तू तो शिक्षा वाली ऊ सब अनपढ़ गंवार हो, मिलजुल के रह यह माँ मर्यादा तोहार हो। नहीं केहू के नैहर नहीं केहू के भाई भौजाई हो, नहीं केहू के नैहर नहीं केहू के भाई भौजाई। ए धनिया नैहर में न आई।
वाह क्या बात है। अच्छा लास्ट में और आखिरी सवाल जाते जवाते अ, सिया जी दर्शकों से क्या कुछ कहना चाहेंगे?
अम, कुछ ज़्यादा तो नहीं कहेंगे। आप भाई लोग जितने भी चैनल से आप मतलब PG news से आप लोग जितने भी दर्शक जुड़े हैं, आप सभी का स्वागत है।
PG news.
और भाई लोग लास्ट में एक आ, मतलब लाइक लाइक <laughs> होके भाई लोग दादा गलत <laughs> हाँ हाँ दादाजी गलत नहीं करें, सही करें।
सबके फटाफट ठोकें लाइक और सब्सक्राइबरवा के।
लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जितना हो सके इस न्यूज़ को शेयर कीजिए, क्योंकि भाई लोग इसमें जो भी है सच्चाई है आप सबके बीच में कोई गलत नहीं है। और ज़्यादा जवाब फिर भी काजल का काजल अगर सबूत है तुम्हारे पास तो ला के दो सामने।
बिल्कुल।
देखे भैया।
देखिए अ, अ, काजल के बातों में कितनी सत्यता है। काजल जिस प्रकार से muttan Dada के ऊपर आरोप लगाया 500 वाली कह के, और तमाम इनके ऊपर लड़कियां जो हैं आरोप लगाती रहती हैं कि मुत्तन ऐसे हैं वैसे हैं। वाकई में ये बात सही है कि अगर मुत्तन गलत होते तो अब तक शायद सलाखों के पीछे होते। कहीं न कहीं muttan Dada को अगर लोग गलत कहते हैं तो कोई प्रूफ, कोई वीडियो, कोई फोटो, कोई ऐसी चीज़ या कोई ऐसी कारतूत जो है muttan Dada का दिखाया जाए जिससे समाज में लगे कि आखिरकार वाकई में muttan Dada गलत हैं। सही है कि नहीं? मैं सही बोल रहा हूँ या गलत बोल रहा हूँ?
सही बात सही सही बोल रहे हैं सर।
हम्म, बिल्कुल साबुत लो।
देखिए कानून गवाह मांगता है ना, ग, मतलब सबूत लाइए बहन, हम मान लेंगे कि दादाजी गलत हैं, दादाजी भी मान लेंगे, अपना एक्सेप्ट कर लेंगे कि हम गलत हैं, क्योंकि सबूत है ही नहीं।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल सही।
जब दादाजी गलत करते ना तब सबूत रहता, जब गलत किए ना सबूत कहाँ से देंगे?
हम्म हम्म।
लाइए ना सबूत, मांग तो रहे हैं दादाजी, तुम्हारा सबूत चाहिए बहन, तुम्हारा सबूत मिल जाएगा, चाहे जहाँ बोलो तहाँ मिल जाएगा।
बाकी ये सिया जी हैं, सिया जी इन दिनों अ, सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहे हैं और सबसे ज़्यादा जो है muttan Dada के साथ सिया जी को लोग पसंद कर रहे हैं। फिलहाल सिया जी के बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। चलिए मित्रों, मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट वीडियो में और एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।